ब्राट तु यू बाई इन्फिनिक्स इन्फिनिक्स लाया है साल के सबसे धम्मा के दार डील सिरफ फ्लिपकार्ट पर कॉंग्रिस ने मध्यप्रदेश, शतिसगड़ और तेलंगाना विधान सभा चुनाओ के लिए अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है मध्यप्रदेश की 144 सीट, शतिसगड़ की 30 सीट और तेलंगाना की 55 सीटों पर उम्मीदवारों की खूशना की गई है मध्यप्रदेश की बहुत चर्चित विधान सभा सीट बुधनी पर कॉंग्रेस ने टीवी स्क्रीन पर बजरंग बनी का किरदार निभा चुके एक्टर विक्रम नस्ताल को उतारा है बुधनी विधान सभा सीट जो है वो मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान का गड़ है सीएम यहां से पाँच बार विधायक रहे हैं वीजेपी ने इस बार भी यहां से सीएम शिवराज सिंग चौहान को ही प्रत्याशी बनाया है इसे पहले जो है साल 2018 के विधान सभा चौहान में सीएम शिवराज सिंग चौहान के सामने कौंग्रेस के पूरू PCC चीफ अरुन यादव को मैदान में उतारा गया था लेकिन वो 58,999 वोटों से हार गए इस बार कौंग्रेस ने विक्रम मस्ताल पर भरोसा जताया है विक्रम जो है वो साल 2008 में रामान सागर के बेटे आनन सागर के टीवी शो रामाय में हनवान जी की भूम का निभाने के लिए काफी फेमस हैं उन्हें बता और हनुवान जी टीवी पर on screen हनुवान जी के करदार के रुप में जाना जाता है तो हमने विक्रम मस्ताल से बातचीत की विक्रम ने एक्टिंग छूड़कर राजनीती में आने के पीछे की जो वजय है उसमें एक प्रमुक वजय बताए कि इलाके में पानी की समस्या थी इस वजय से वो जो है उन्होंने कॉंग्रेस पार्टे का दामन था मगए मैं एक्चुली बताना चाहूं को कि मैं जो मद्यप्रदेश के सलकनपुर जगा है बुद्धी विधान सभा वहीं का रहने वाला हूं और यहां के शोशल वर्क्स में जुड़ा हूं काफी समय से काफी चीज़े लेकर काम कर रहता हूं काफी समय से काम कर रहा हूं उसी बीच मैंने एक नहर की समस्या को उठाया कि नहर कभी काफी समय से कच्ची थी उस विशय में मैंने सब्सक्राइब कर रहा है अगर आप जनता की आवाज उठाते हैं तो आपकी आवास को बंद कर दिया जाता है क्यों मैंने मानि शिवराज सिंह की का शाशन देख रहा है और उचिव थी मत्रिय में ऑलगे MICHAEL धर她 लौषमर के लोग है जो मेरी 40 ऐसी Tinaop हक टालीक साल यह के एकछाज में हम कुराज हुए तपर आज में अफसोस होता है कि ऐसा मुख्यमंत्री हमको मिला जो हमने चुना जो 20 साल तक प्रदेश का शाषक राय और उसने प्रदेश को कहीं पीछे दाखेज दिया इस बातचीत में विक्रम ने कारोप लगाया कि CM शिवराज सिंग चौहान ने अपने विधाल सभा शेतर में कुछ जगहों के नाम जरूर बदले हैं लेकिन कोई बड़ा काम नहीं किया है अभी मानि शिवराज जी ने प्रज्वल बुधनी योजना शुरू करी है वो भी अभी अभी चुनाव के समय सारी योजना आई है लाड़नी बहना हो जो भी योजना आई है इसको लेके बहुत प्रचार किया गया मुझे इस बात का अफ्सोस और ठहते हुए ये अफ्सोस हो रहा है कि पूरी बुधनी पिधान सवा में मुझे एक जुवक एक ऐसी लड़की एक जुवा ऐसा नजर नहीं आया जिसको सीको कमाओ में मौका मिल रहा हूँ इसको आठ प्रदेश के पूर्वसीम कमलनात का भी नाम है वो इस बार भी छिनवाडा सीट से ही चुनाव लड़ेंगे वहीं बीजेपी ने उनके खिलाब बंटी साहु को मैदान में बंटी साहु जो है वो छिनवाडा जिले के बीजेपी के पार्टी अध्यक्ष हैं जिला अध्यक् जो इस बार भी उनके अपोजिट खड़े हुए हैं उनको 25,837 वोटों से हराया था इसके अलावा जो है मध्यप्रदेश के कुछ बड़े नामों की बात करें तो लाहर सीट से जो वरतमान में सीनियर कॉंग्रेस लीडर और वरतमान में जो नेता प्रतिपक्ष हैं गोवि ब्रति मंत्री अरजुन सिंह के बैटे आजए सिंह को कॉंग्रेस ने चुरहट से टिकट दिया है जबकी नेता प्रतिपक्ष रहे और विधायक सतेदेव कटारे के बैटे हेमन्त कटारे को अतेर विधान सभा सीट से टिकट मिला है राजसभा सांसद और पूर्व सीम रहे दिविजय सिंग के भाई लक्षमन सिंग को चाचोडा और उनके बेटे जैवर्धन सिंग को रागो गड़ से दोबारा टिकेट मिला है अब बात कर लेते हैं 36 गड़ की उके मंत्री भूपेश बगेल को उनके दूर के भतीजे विजय बगेल के खिलाब पार्टन से इस बाद फिर से टिकेट दिकेट दिया गया है विजय बगेल वह वरतमां में दुर्बेश से सांसद भी है पार्टन सीट से बूपेश बगेल वह है साल 103 से लगा ता लड़ते आ रहे हैं इसी सिट से लगा तरव Sum चुनाव 2003 से हमने बताया look आ रहे हैं वहाँ पे उप्पु मुख्यमंत्री जो है टीय सिंग देव वो जो उनकी पारंपरिक सीट है अबेकापुर वो वहीं से चुनाव लड़े हैं और 2008 में वो पहली बार वहाँ से चुनाव लड़े थे और उसके बाद से लगातार वो उस सीट से जीतते हुए है जो है जीतते र वहीं तेलंगाना की बात करें तो कॉंगरेस ने तेलंगाना में 55 सीटों पर उम्मीदवारों की घोशना की है अब ये तो आपको पता ही है कि 5 राज्यों में विधान सवा चुनाव है मिजोरब में 7 नमंबर को वोटिंग होगी चत्रीस गढ़ में चुनाव जो है वो दो चरण में हो रहा है साथ नवेंबर और 17 नवेंबर को एक ही चरण में चुनाव हो रहा है मदीपरदेश में 17 नवेंबर को और राजस्थान में जो अब डेट बिदल गे उसके बाद 25 नवंबर को वोट डाले जाएगे और सबसे आखिर में तिलंगाना में 30 नवंबर को वोटिंग होगी और 3 दिसंबर को होगी काउंटिंग यानि सभी राज्यों के चुनावी नतीजे जो है वो एक साथ आएगे तो कॉंग्रेस का जो है टिकेट डिस्टिबूशन है उस पर आपकी क्या रहा है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा पिरने नाम है विकास वर्मा देखते रहे हैं लले लटाव शुक्रिया